हेलो स्टूडेंट्स, मेरा नाम Kusum tripathi है और मैं आपका अपने चैनल में स्वागत करती हूँ। स्टूडेंट्स, कल मैंने pronoun का फर्स्ट चैप्टर दिया था, फर्स्ट लेक्चर दिया था, जिसमें pronouns का जो पूरा चार्ट है, pronouns कैसे सब्जेक्ट, सब्जेक्ट, ऑब्जेक्ट और की जगह पे यूज़ होते हैं और जब वो पॉजेसिव केस में आते हैं तो कैसे यूज़ होते हैं, उनमें और एडजेक्टिव का जो पोजीशन बनता है, उन pronoun और एडजेक्टिव का जो पॉजेसिव केस होता है वो थोड़ा सा लगभग सेम होता है, थोड़ा सा जो उसमें फ़र्क होता है। कल मैंने आपको उसको डिटेल में बताया कि हम उसको आइडेंटिफाई कैसे करते हैं, कैसे हम पहचान लें कि वो pronoun का पॉजेसिव केस है और कैसे हम पहचानें कि वो एडजेक्टिव का केस है। तो अब हम pronoun के काइंड्स देखते हैं कि pronoun कितने प्रकार के होते हैं। तो there are nine kinds of pronoun, नौ तरह के pronouns होते हैं। नौ में जो है फर्स्ट होता है पर्सनल, फिर पॉजेसिव, फिर डेमोन्स्ट्रेटिव, ये देखिए मैं आपको दिखा देती हूँ, फिर रिफ्लेक्सिव, फिर इंटेरोगेटिव, फिर एम्फेटिक, फिर डिस्ट्रीब्यूटिव, उसके बाद इंडेफिनिट, फिर रिलेटिव। तो इस तरह से नौ pronouns होते हैं। एक बार आप फिर से देख लीजिए, आपको समझ में आ गया होगा, मैं आपको रिपीट कर देती हूँ। पहला पर्सनल, दूसरा पॉजेसिव, तीसरा डेमोन्स्ट्रेटिव, चौथा रिफ्लेक्सिव, फिर इंटेरोगेटिव, फिर एम्फेटिक, फिर डिस्ट्रीब्यूटिव, फिर इंडेफिनिट, उसके बाद रिलेटिव pronoun होता है। तो कल जो हम लोगों ने चार्ट देखा था उसमें पर्सनल pronouns क्लियर हो गए थे, फिर possessive case personal pronoun I, we, you, they, he, she, it है। उसके बाद फिर पॉजेसिव केस है mine, ours, hers, his, yours और देयर्स। इसमें कल मैंने आपको बताया था कि इसमें नाउन, इसमें आई के साथ जो माई का यूज होता है, माई प्लस एक नाउन ऐड होता है, इसकी अंडरस्टूड है। आर्स में भी ये अंडरस्टूड है, आर प्लस एक नाउन अंडरस्टूड है। हर्स, हर प्लस एक नाउन जो भी आप यूज कर रहे हो वो अंडरस्टूड है। इसको लिखने के बाद, पॉजेसिव pronoun लिखने के बाद कभी भी नाउन का यूज़ नहीं किया जाता। अगर आप नाउन का यूज कर दोगे तो गलत हो जाएगा। आप लिखते हो it is mine ball, तो ये गलत हो जाएगा। It is ours bag, bags, तो ये सेंटेंस भी गलत हो जाएगा। इट इज़ आर बैग सही है, लेकिन इट इज़ आर्स यानी आप ये एस लगा के अगर आप इसका ऐसे यूज कर दोगे तो ये गलत हो जाएगा। ठीक है, क्यों गलत हो जाता है? क्योंकि इसमें एक नाउन ऑलरेडी अपने आप में अंडरस्टूड है। होप आपको समझ में आ गया होगा। ये आपको दिख रहा है, हाँ बेटा, अब डिमॉन्स्ट्रेटिव pronouns आप देखिए, दिस, दैट, दीज, दोज, ये डिमॉन्स्ट्रेटिव pronouns होते हैं, ठीक है। दिस, दैट जो है सिंगुलर होता है और इनका प्लूरल होता है दीज और दोज। ये जो है हिंदी में इसको आप ऐसे समझाओ, समझो, दर्शाने वाला, दर्शाने वाला pronoun ये कहलाता है। जैसे हम कहते हैं ना, यह मेरी किताब है, दिखा दिखा के बताने वाला, यह मेरी किताब है। अब आप चूँकि वीडियो पे मैं आपको दिखा नहीं पा रही हूँ, लेकिन आप इसको ऐसे समझो, जैसे आप कोई चीज़ दिखाते हो और उंगली से इशारा करते हो, यह मेरा है, कहते हो ना वो मेरा है, ये चीज़ें मेरी हैं, यानी दिखा दिखा के करने वाला, दिखा दिखा के बताने वाला जो है ये pronoun होता है, दिस, दैट, दीज, दोज. अच्छा, यही डिमॉन्स्ट्रेटिव pronoun भी होता है और यही डिमॉन्स्ट्रेटिव एडजेक्टिव भी बनता है, लेकिन दोनों में फ़र्क क्या होता है, जब ये डिमॉन्स्ट्रेटिव pronoun होता है तो इस, जब ये pronoun होता है तो इसके बाद एक नाउन कभी नहीं आता। दिस बैग इज़ माइन, अब यहाँ पे जो दिस बैग है ये डिमॉन्स्ट्रेटिव एडजेक्टिव हो गया। आप ध्यान रखिए कि जब भी ये डेमॉन्स्ट्रेटिव एडजेक्टिव बनेगा इसके बाद एक नाउन ज़रूर से आ जाएगा, और जब ये डेमॉन्स्ट्रेटिव pronoun का काम करता है, pronoun की तरह रहता है, तो इसके बाद कभी भी नाउन नहीं आता। दिस इज़ माई कार, देखिए दिस के बाद कोई नाउन नहीं आया, दैट इज़ माई कार, फिर कोई नाउन नहीं आया, दीज आर माई कार्स, फिर कोई न, दी, हाँ सॉरी, दीज के बाद भी फिर कोई नाउन नहीं आया। ऐसे ही दोज के बाद आप एक सेंटेंस बना के देखो। लेकिन अगर हमने कहा दिस कार इज़ माइन, तब दिस कार, तब ये दिस जो है डेमोन्स्ट्रेटिव एडजेक्टिव हो गया। क्यों ये डेमोन्स्ट्रेटिव एडजेक्टिव हो जाएगा? क्योंकि दिस के बाद फिर एक कार आपने लगा दी जो कि नाउन है। दैट कार इज़ माइन, तो दैट के बाद फिर आपने कार लगा दिया जो कि एक नाउन है। मतलब आप ऐसा नहीं है मैं कि कार का ही एग्जाम्पल मैं दे रही हूँ तो केवल कार लगानी, जो भी नाउन है आप लगा दो, ठीक है। तो डेमोन्स्ट्रेटिव आप समझ गए होंगे। डेमोन्स्ट्रेटिव का मतलब होता है दिखा दिखा के बताने वाला pronoun. आपको इसमें ये ध्यान रखना है एडजेक्टिव में और pronoun में कि एडजेक्टिव, जब डेमोन्स्ट्रेटिव एडजेक्टिव होता है तो उसके बाद कभी भी कोई नाउन नहीं आता है, सॉरी उसके बाद हमेशा एक नाउन आता है, और डेमोन्स्ट्रेटिव pronoun जब बनता है तो इसके बाद कभी भी एक नाउन, इनके बाद कभी भी नाउन इनको फॉलो नहीं करता है। होप क्लियर हो गया आपको। फिर फोर्थ नंबर में हम आते हैं रिफ्लेक्सिव pronoun. रिफ्लेक्सिव pronoun क्या होता है, ये बनते कैसे हैं पहले तो आप ये समझ लो। आपने देखा है ना, आई का माई होता है, हर का शी का हर होता है, देम का दे का देम होता है ऑब्जेक्टिव, ठीक है। अब आप देखो जो माई होता है इसमें आप सेल्फ लगा दो, हर में जो है सेल्फ लगा दो, देम में आप सेल्फ लगा दो, हिम में सेल्फ लगा दो, इट में सेल्फ लगा दो, आर में सेल्फ लगा दो, क्योंकि ये प्लूरल नंबर में जब भी ये प्लूरल नंबर आएगा इसमें सेल्फ्स हो जाता है, ये योर सेल्फ्स भी होता है जब ये प्लूरल नंबर के को रिफ़र करता है। तो आपको समझ में आ रहा है रिफ्लेक्सिव pronoun बनते ऐसे हैं। रिफ्लेक्सिव और इम्फेटिक pronoun भी सेम रहते हैं, यही रहते हैं। फिर बच्चे ज़्यादातर क्या होते हैं कि दोनों में फ़र्क नहीं कर पाते, अंतर नहीं कर पाते। मैं आपको बताती हूँ अंतर कैसे करना है। ये देखिए, आप ध्यान से समझिए इसको। जो रिफ्लेक्सिव pronoun होते हैं इनमें ये कब यूज होते हैं? जब डूअर, डूअर मतलब सेंटेंस में काम को करने वाला, जब वो खुद होता है और उसका, उसके काम का रिसीवर भी वही होता है। जैसे I saw myself in the mirror, मैंने शीशे में खुद को देखा, तो देख कौन रहा है शीशे में? मैं देख रहा हूँ। और दिख कौन रहा है? दिख भी मैं ही रहा हूँ। दूसरा सेंटेंस है, हम लेते हैं ही हर्ट हिमसेल्फ, उसने खुद को घायल कर लिया। तो किसने घायल किया खुद को? उसने। देखिए, घायल करने वाला भी ही है और घायल होने वाला भी ही है, हिमसेल्फ। ही के लिए हिमसेल्फ आया है ना, यानी सेंटेंस में जब डूअर ही, जब डूअर और रिसीवर सेम होते हैं तब हम रिफ्लेक्सिव pronoun का यूज़ करते हैं। जनरली जो रिफ्लेक्सिव pronouns होते हैं ये ऑब्जेक्ट की प्लेस पे आते हैं। इसीलिए जब आप ये इंट्रोडक्शन देते हो माई सेल्फ इज़ सोहन, हम इंट्रोडक्शन देते हैं ना, आज सीखते हो आप, myself is Kusum, myself is Deepti, तो ये सेंटेंस गलत है। गलत क्यों है? क्योंकि इसका यूज़ जो है आप अपना इंट्रोडक्शन दे रहे हो, आप देने वाले भी आप ही हो और आप ही बता भी रहे हो, ठीक है, और एक्शन भी आप ही का है। तो दोनों चीज़ों में जब आप ही हो तो आप माई सेल्फ का यूज़ सब्जेक्ट की प्लेस पे नहीं कर सकते, वो ऑब्जेक्ट की प्लेस पे जाएगा, इसलिए ये गलत है। इसलिए आपको हमेशा my name is Kusum tripathi या my name is Deepti, my name is this that, ये आपको हमेशा बताना चाहिए, ठीक है। माई सेल्फ इज़ दिस, ये माई सेल्फ इज़, उसके बाद एक आप नाम लगाते हो वो गलत है। उसके बाद बेटा तो बच्चों हम लोग देखते हैं फिर नेक्स्ट है इंटेरोगेटिव pronoun. इंटेरोगेटिव pronoun का क्या काम होता है? ये क्वेश्चंस करने के काम आते हैं। फिर आपको हम यहाँ पे याद दिला दें कि एडजेक्टिव में भी जो है इंटेरोगेटिव एडजेक्टिव भी आते हैं, ठीक है, उनको भी ऐसे ही फ़र्क करना है। हालांकि मैं एडजेक्टिव वाले ही पोर्शन में इसको बताऊंगी, ठीक है। इंटेरोगेटिव जो होता है ये क्वेश्चंस करता है, जैसे who is my friend, whom do you know, what is this, which is your book, ये इस तरह के क्वेश्चंस करते हैं, ठीक है। और अगर इसके बाद इन डब्ल्यू एच वर्ड्स के बाद अगर कोई नाउन आ जाता है तो वो इंटेरोगेटिव एडजेक्टिव हो जाता है, और अगर इनके बाद कोई नाउन नहीं आता है तो ये इंटेरोगेटिव pronoun रहता है। क्लियर। उसके बाद फिर नेक्स्ट आप देख रहे हो इम्फेटिक। इम्फेटिक में वही वाले वर्ड्स हैं, myself, herself, themself, जो आपके जो है किसमें थे, रिफ्लेक्सिव pronoun में थे, ठीक है। इम्फेटिक जो pronoun का यूज़ तब होता है जब इस चीज़ को एम्फेसाइज किया जाता है कि जो एक्शन है वो खुद ही मैंने किया है, सब्जेक्ट ने किया है। जैसे आई माई सेल्फ डिड दिस, जैसे जब मैं इस बात को ज़्यादा जोर दे के दे के बताती हूँ कि काम मैंने ही किया है, मैंने ही सारे क्वेश्चन सॉल्व किए, अकेले किए हैं, मैंने ही घर का मैंने खुद ही घर का सारा काम किया है, ठीक है। I myself did all the work. ये आई के बाद जो माई सेल्फ आया ये एम्फेटिक pronoun है, ये इस बात को एम्फेसाइज कर रहा है कि जो काम है मैंने खुद ही किया है, ठीक है। उसके बाद अच्छा, हम लोग जब थोड़ा इसके काइंड्स को अलग से डिटेल में पढ़ेंगे तो थोड़ा सा हम लोग और उस पर आएंगे, थोड़ा मैं और उस पर डिटेल पे जाऊंगी। फिर देखिए डिस्ट्रीब्यूटिव, ये ईच डिस्ट्रीब्यूटिव pronoun है, ईच इधर नीदर, ये जो है डिस्ट्रीब्यूट करके, ये रेफर तो प्लूरल नंबर को करता है लेकिन बात एक एक की करता है। Each boy, each of sorry each of the boy, either of you, neither of them, ये इस तरह से यूज करता है और ये हमेशा प्लूरल नंबर की वर्ब लेता है। ये आपको ज़रूर ध्यान रखना है और ख़ासतौर से उन बच्चों को ध्यान रखना है जो competitive exams को कर रहे हैं, और वो भी बच्चे जिनका ये एडिटिंग वाला क्वेश्चंस आता है और एडिटिंग और ओमिजन्स के जो क्वेश्चंस आते हैं, आपको भी ध्यान रखना है। ये जो है उसमें ऐड होता है, ये वाला पोर्शन ज़रूर pronoun में ऐड होता है, ठीक है। उसके बाद फिर आप देखिए इनडेफिनिट pronoun. इनडेफिनिट pronoun क्या होते हैं? जो डेफिनेट नहीं हो, जो निश्चित नहीं हो, any one, someone, every one, none, somebody, everybody, है ना, समवन, कुछ भी आप जिसमें ये क्लियर ना हो कि सब्जेक्ट कौन है, तब इनडेफिनिट pronoun का यूज होता है। उसके बाद है फिर रिलेटिव pronoun. रिलेटिव pronoun क्या होते हैं? रिलेटिव pronoun दो सेंटेंसेस को जोड़ते हैं, रिलेट करते हैं, इसीलिए इनको रिलेटिव pronoun कहा जाता है, ठीक है। जैसे रिलेटिव pronoun का एक एग्जाम्पल देख लेते हैं हम लोग। This is my this is my friend Meera whose mother is an engineer. ये मेरी, ये जो हुज वर्ड आया है ये है तो अब आपको लगेगा कि इंटेरोगेटिव pronouns में भी यही वर्ड यूज हुए, तो बेटा ये जो हुज सेंटेंस बीच में आया है ये दो सेंटेंसेस को जोड़ रहा है। I know who is my best friend, ये जो who word बीच में आया है ये सेंटेंसेस को जोड़ रहा है, तो ये रिलेटिव pronoun है। तो होप आपको समझ में आया होगा। इसके जो डिटेल में चैप्टर्स हम लोग अब आगे के लेक्चर्स जो डिटेल में सॉरी जो डिटेल में इनका काइंड ऑफ pronouns है ये हम लोग आगे पढ़ेंगे, लेकिन अभी मैंने एक आपको ओवरव्यू देने की कोशिश की है, होप आपको समझ में आएगा। फिर लास्ट में वही बात, अगर आपको पसंद आ रहा है तो प्लीज़ लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर ज़रूर करें और कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर लिख के दें कि आपको क्या चीज़ समझ में नहीं आई, तो जिससे कि आगे सुधार किया जा सके। Thank you so much.